Suppurating का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Suppurating का अर्थ होता है सप्यूरेट करते हुए होना या सप्यूरेट करने वाला, यानी कि सप्यूरेट का ही प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी कि आईएनजी फॉर्म होती है Suppurating. और सप्यूरेट का अर्थ होता है पकना, पीप से भर जाना, यानी कि कई बार कोई फुंसी या कोई फोड़ा हो जाता है, जब वो पीप से भर जाता है तो उस तरीके से जो कोई चीज़ पकना होता है या पक जाती है, जैसे कि हम कहते हैं फुंसी पक गई है, तो उस तरीके से पकना को सप्यूरेट कहा जाता है। इसके अलावा इसका अर्थ होता है पीप भरना या पीप पड़ना, यानी कि जो रेशा भर जाता है किसी फुंसी में या किसी फोड़े में तो उसको सप्यूरेट होना कहा जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।